Hello everyone, welcome to HP Achievers. आज की वीडियो जो हमारी रहेगी वो हिमाचल प्रदेश एलाइड सर्विसेज का जो एग्ज़ाम आप लोगों का सितंबर में होने वाला है, इसी के रिगार्डिंग रहेगी। तो इसी के ऊपर हम लोग एक नया बैच लॉन्च कर रहे हैं जो आपका स्पेशल बैच रहेगा प्री एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग। तो ये आप लोगों की जो क्लासेज होंगी ये कंप्लीट ऑनलाइन रहेंगी। आप लोगों को जितना भी मटेरियल, कंटेंट, वीडियोस जो भी मिलेगा सारा का सारा बैच आप लोगों का ऑनलाइन रहेगा। आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ये बैच आप लोगों का कल से स्टार्ट होगा, ट्यूसडे से, 9 जुलाई से। तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 8350947171। तो ये वाला जो बैच आप लोगों का रहेगा इसमें हम इस बार कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें करने वाले हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल वो सारे स्टूडेंट एक बार इस एग्ज़ाम का सिलेबस देख लीजिए जिनको अभी एग्ज़ाम के सिलेबस में थोड़ा डाउट है। तो history, geography and socio economic development जो आप लोगों की हिमाचल प्रदेश की होती है वो सारी के सारी इसमें पूछी जाएगी। देखो इसमें जो पूरा का पूरा कंटेंट पढ़ाया जाएगा वो आप लोगों की जो बुक है वो द वंडरलैंड बुक है जगमोहन बलोखरा जी की, हम उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को पढ़ाएंगे। तो वो वाली बुक का जो 50% पोर्शन हमारा है वो हम लोगों ने जो रिसेंट बैच हुआ है कंप्लीट उसमें करवा दिया है। तो वो वाली सारी की सारी क्लासेस जो आप लोगों की होंगी वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आप लोगों को दे दी जाएंगी। सारी की सारी हैं, लगभग आप लोगों की ये क्लासेस होंगी, ये हैं आपकी 60 क्लासेस। ओके, और इसके अलावा हम जो आप लोगों को लाइव क्लासेस में पढ़ाएंगे वो पढ़ाएंगे जो आपकी हिमाचल प्रदेश की टोटल डिस्ट्रिक्ट हैं, हम उसके ऊपर आप लोगों को कंटेंट देंगे। और इसमें भी आप लोगों की जो क्लासेस होंगी वो लगभग हमें जहाँ तक लग रहा है कि वो 60 क्लासेस ही आप लोगों की बनेंगी। तो जगमोहन बलोखरा की जो आप लोगों की द वंडरलैंड बुक है जो कि HPPSC के लिए फेवरेट बुक रहती है और फेवरेबल क्वेश्चन आप लोगों को इसी से ही मोस्ट प्रोबेबली देखने को मिलते हैं, तो हम इसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को हिमाचल प्रदेश पढ़ाएंगे, जिसमें आप लोगों की 50% क्लासेस जो आप लोगों की होंगी, जिसमें आप लोग देख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश की complete geography, complete art and culture, जितने भी आंदोलन हुए थे, मोस्ट जो आप लोगों के इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, फिर हिमाचल प्रदेश का जो इतिहास है वो सारा इसमें कवर हो चुका है। आप लोगों को ज़रूरत नहीं पड़नी पड़ेगी कि आप लोग जगमोहन बलोखरा जी की द वंडरलैंड बुक को पढ़िए, आप सिर्फ इन लेक्चर को करके जाइए, आपके सारे के सारे क्वेश्चन वहाँ से कंप्लीट होंगे। इसके अलावा जो हमारी 12 डिस्ट्रिक्ट हैं हम उसके ऊपर अब आप लोगों को लाइव क्लासेस प्रोवाइड करवाएंगे, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि Himachal Pradesh public service commission जो आपका एग्जाम है वो 50-50% क्वेश्चन आपको अलग-अलग पोर्शन से डालता है। 50% हमारा मेन टॉपिक हो चुके हैं, डिस्ट्रिक्ट हमारा रहा है, आप वहाँ से कंप्लीट करेंगे। इसके बाद हमारी बात रहेगी, रहेगी आप लोगों के करंट अफेयर की। तो करंट अफेयर आप लोगों को पता है कि हमें मिनिमम एक साल के करंट, वैसे तो मिनिमम आपको 6 मंथ के करंट अफेयर ही इसमें रहते हैं, बट आप लोगों का जो ये एग्ज़ाम है जो Himachal Pradesh public service commission ले रही है, लास्ट टाइम जो एग्ज़ाम 2019 में निकला था तो इसकी डेट जो चेंज हुई थी वो 2 से 3 बार हुई थी। तो उसमें आप लोगों को लगभग आपको जो एग्जाम में जो क्वेश्चन देखने को मिले थे लगभग आप लोगों को एक साल पीछे के भी देखने को मिले थे। वो इसलिए देखने को मिले थे क्योंकि आपके एग्जाम की जो डेट थी वो मान लीजिए कंफर्म कर दी थी इन्होंने कि हम आपका एग्जाम देंगे मई में, बट वो किसी तरह आप लोगों का जो एग्जाम था एक्सटेंड होते होते वो एग्जाम आप लोगों का मार्च में चला गया नेक्स्ट ईयर में। तो एग्जाम का जो आपका पेपर था वो शेड्यूल हो चुका था और बन चुका था, तो इन्होंने इस वाले पोर्शन के ही क्वेश्चन उठाए थे। बट हमारे लिए इस बार अच्छी बात है कि आपका एग्जाम सितंबर में होगा, तो हमें मिनिमम एक साल के करंट अफेयर पढ़ने हैं। इसमें आप लोगों को साठ क्वेश्चन में से हम जहाँ तक देखें तो हमारे fifty to fifty five question cover हो जाएंगे इजीली। ठीक है, तो ये चीज़ हम लोगों ने ध्यान रखनी है, एक साल में इतने क्वेश्चन आप लोगों के बनेंगे। इसमें हम आप लोगों को जो वीडियोस लेक्चर आप लोगों को नोट्स पढ़ाएंगे वो किस तरह से होंगे। देखो मैं इसमें दो फॉर्मेट में आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ। इसमें एक तो मैं सितंबर मंथ से लेकर अगस्त, सितंबर 2023 से लेकर अगस्त 2024 तक की वीडियोस प्रोवाइड करवाऊंगा, जो कि आप लोगों के एक मंथ के 300 क्वेश्चन बनते हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, तो उसको हम वीडियो फॉर्मेट में आपको वीकली प्रोवाइड करवाएंगे। ठीक है, वीकली का मतलब हर तीसरे दिन आप लोगों को एक वीक की वीडियो मिलेगी और आप लोगों के जो सितंबर टू अगस्त के क्वेश्चन होंगे वो सारे कवर होंगे। इसके अलावा 2023 में जो आप लोगों के लगभग समझिए जून 2023 से लेकर दिसंबर 2023 तक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, एक मैं इसकी अलग से वीडियो दूंगा और आप लोगों को इसके 500 क्वेश्चन अलग से प्रोवाइड करवाऊंगा। इसके बाद जनवरी 2024 से लेकर जून दो हज़ार, जुलाई 2024 इसकी आप लोगों को अलग वीडियोस प्रोवाइड होंगी। तो ये पूरा कंटेंट आप लोगों के लिए इतना इनफ होगा कि आपका एग्जाम इजीली 50 से 55 क्वेश्चन कंप्लीट होंगे। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारा मॉडर्न हिस्ट्री का पोर्शन रहता है, जो कि हमें अठारह सौ सत्तावन से पढ़ना होता है, वो सारा रहेगा। इंडिया का कल्चर जो आप लोगों का होता है उसको पढ़ना होता है, पॉलिटी पढ़नी होती है, इकोनॉमी, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया आती है इसमें, वर्ल्ड ज्योग्राफी इसमें नहीं पूछी जाती। डिजास्टर मैनेजमेंट के क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक आते हैं, इन्वायरमेंट आप लोगों को पूछा जाता है जो कि डिजास्टर मैनेजमेंट के अंडर ही आता है। जेंडर इश्यूज के क्वेश्चन कभी आप लोगों को नहीं पूछा जाएगा, ये ध्यान रखना। And teaching of Mahatma Gandhi जब हम मॉडर्न हिस्ट्री का पोर्शन पढ़ेंगे तो वहां से इजीली कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा रहेगा। मैं टाइमिंग आप लोगों को बता देता हूँ कि हमारी टाइमिंग कुछ इस तरह से रहेगी। अभी हम आप लोगों को जो क्वेश्चन, जो आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करवा रहे हैं वो पॉलिटी, जियोग्राफी और मॉडर्न हिस्ट्री के प्रोवाइड करवाएंगे। आप लोगों को करंट अफेयर का कहा, वीकली आप लोगों को उसके अकॉर्डिंग हर तीसरे दिन एक क्लास आप लोगों को दी जाएगी जो करंट अफेयर की होगी। तो और हिमाचल प्रदेश की क्लास जो आप लोगों की होगी वो हमारी क्लास होगी नेक्स्ट मंडे से, नहीं तो इस फ्राइडे से आप लोगों की डिस्ट्रिक्ट की क्लास स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो ये हमारा पूरा पोर्शन रहेगा, इसमें आप लोगों को जो चीज़ें रहेंगी। अच्छा, इस बार एक्स्ट्रा कुछ हम आप लोगों को क्या प्रोवाइड करवा रहे हैं, एक तो क्लासेस हम आप लोगों को डेली देंगे। आप लोगों में से कोई स्टूडेंट ऐसा हुआ जिसकी क्लास वो अटेंड नहीं कर पाएगा लाइव, तो उनको हर एक क्लास का रिकॉर्डेड फॉर्म फॉर्मेट मिलेगा। इस बार जो मैं नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड करवाने वाला हूँ वो आप लोगों को कंप्लीट हिंदी और इंग्लिश दोनों में, लास्ट टाइम मैंने सिर्फ इंग्लिश में दिए थे, इस बार हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिए जाएंगे आप लोगों को नोट्स। और इसके बाद अगर हम बात करें कि आप लोगों का जो जीएस का सेक्शन होगा, इस जीएस सेक्शन में मैं आप लोगों को कंप्लीट, कंप्लीट एमसीक्यूज फॉर्मेट जो आप लोगों को दिए जाएंगे उनमें हर एक एमसीक्यू सेक्शन की डिटेल सॉल्यूशन साथ में लिखा होगा, ताकि आप लोगों को बुक खोलनी ना पड़े। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखना, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगी, आपके मेंस में भी ये हेल्प कर जाएगी। ठीक है, इसके अलावा आप लोगों को टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करवाई जाएगी, ये सारा रहेगा। टोटल बैच की जो फीस है मैंने आप लोगों को बता दी, दो हज़ार रुपये रहेगी। कल से क्लासेज हैं, आप लोग उस टाइम पे ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर रहेगा eight three five zero nine four seven one seven one. आप लोगों को कंप्लीट जो भी फॉर्मेट रहेगा वो आप लोग यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.